ये क्या हो गया दोस्तों, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी जिसने अपने दम पर देश के अलग-अलग राज्यों में सरकार बनाया, जिसने देशवासियों का दिल जीत लिया, अब वही देशवासी भाजपा को नापसंद कर रहे हैं। जो मीडिया दिन रात लगा रहा, 24 घंटा आका आका करता रही, वही आका की ताज को शायद बचाने में असफल हो गया है। क्योंकि जिस तरीके से मीडिया एक पार्टी को सपोर्ट करता रहा, समर्थन देता रहा, वो पार्टी को आज वो बचा नहीं पाया। कर्नाटक में 10 मई को चुनाव होने वाला है और चुनाव को लेकर जो है ओपिनियन पोल, जनता की जो राय है वो आनी शुरू हो गई है। कर्नाटक में हाईवे सौगात दिया गया कर्नाटक के लोगों को, कर्नाटक के लियांगत समुदाय और वोकालिंगा समुदाय को मुसलमानों का आरक्षण छीन कर भी दे दिया गया, दो-दो परसेंट बांट दिया गया। उसी कर्नाटक में भाजपा की हार होती हुई साफ तौर पर दिखाई दे रही है। ना आरक्षण काम आया ना हाईवे। क्या जनता का वोट भाजपा के साथ ना होकर कांग्रेस के पास जा रहा है? यही वजह रही है दोस्तों कि कांग्रेस की जीत कर्नाटक में पक्की होती हुई साफ तौर पर दिखाई दे रही है। कर्नाटक में माहौल जो इस वक्त तेजी से बदलता हुआ नजर आ रहा है, जो दिखाई दे रहा है, वो कांग्रेस के साथ नजर आ रहा है। दोस्तों, कर्नाटक का चुनाव भाजपा के लिए जितना अहम इसलिए भी माना जा रहा है कि इस राज्य में तोड़ मरोड़ कर सरकार बनाई गई थी और इस बार तो जनता का जो मत है वो भाजपा के पाले में कितना आएगा वो इस आंकड़े को देखकर आप साफ तौर पर अंदाजा लगा सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी को कर्नाटक में कितनी सीटें मिल रही है। दोस्तों, कर्नाटक विधानसभा में सीटें कुल हैं, जिसमें भाजपा को मात्र 68 सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही है। वहीं अगर कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस के खाते में 127 सीटों में, जो कर्नाटक में टोटल जो सीट है 100, उसमें 115 सीट मिलती हुई साफ तौर पर दिखाई दे रही है। कर्नाटक में कांग्रेस को बहुमत वाली सरकार बनती हुई साफ तौर पर एबीपी सी वोटर की ओपिनियन पोल को अगर देखा जाए तो वो कुछ इसी तरीके से बयां कर रहा है कि एबीपी सी वोटर पोल में सीधे तौर पर 127 सीटों में कांग्रेस को 115 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। यानी कि कांग्रेस को जो कर्नाटक के लोग हैं वो पसंद करते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में भाजपा के लिए ये बात परेशानी की सबब बनती हुई साफ तौर पर दिखाई दे रही है। बताई जा रही है कि भाजपा के लिए कर्नाटक जीतना जो है वो बहुत अहम था, क्योंकि पूरे साउथ में कर्नाटक ही एक ऐसा राज्य है दोस्तों जहां पर भारतीय जनता पार्टी की जीत हुई है। साउथ में जो BJP का वर्चस्व है वो पूरी तरीके से अगर वो कर्नाटक हार जाती है तो खत्म हो जाएगा। एक कर्नाटक ही है जहां पर भारतीय जनता पार्टी का जो सत्ता है, जो शासन है, कर्नाटक से चलता हुआ दिखाई देता है। लेकिन अगर वो कर्नाटक भी हाथ से चला जाता है तो साउथ में भाजपा के पास एक भी जी हाँ, एक भी राज्य नहीं है जहां पर भाजपा ये कह सके कि वो साउथ में भी अपना झंडा लहरा रही है, अपना परचम लहरा रही है। क्योंकि जिस तरीके से 10 मई को चुनाव कर्नाटक में होने वाला है, जैसा कि चुनाव आयोग की तरफ से तारीख का ऐलान कर दिया गया है, 13 मई को इस पूरे चुनावी प्रक्रिया का जो रिजल्ट है वो भी आने को है। लेकिन उससे पहले ओपिनियन पोल कुछ और ही बयां कर रहा है कि कर्नाटक की सियासत में काफ़ी हलचल और काफ़ी उतार चढ़ाव जो है वो देखने को मिल रहा है। दोस्तों, इस तस्वीर को आप देखिए, इस तस्वीर को एबीपी की तरफ से जो है शेयर किया गया है। एबीपी न्यूज़ में जो एंकर है वो इस खबर को बता रही है कि सीएम की पसंद कौन है कर्नाटक में। तो अगर बात किया जाए तो वो मैं जो इस वक्त कर्नाटक में सीएम है, भाजपा के कैंडिडेट हैं और सीएम है, सीएम पद पर उनकी मौजूदगी है, तो वहां पर कर्नाटक की जनता जो है 31% सीएम के पसंद के तौर पर बोम्मई को चाहती है। अब अगर बात करें सिद्धरामैया की, तो यहाँ पर उनचालीस लोग जो कांग्रेस के सीएम हैं, जो पूर्व सीएम है कांग्रेस के, जहां पर पहले कांग्रेस की सरकार हुआ करती थी, वहां पर उनचालीस प्रतिशत लोग जो है कांग्रेस को एज अ सीएम के तौर पर पसंद कर रहे हैं। कुमार स्वामी को 21 परसेंट, डी के शिवकुमार को 3 और अन्य को 6 प्रतिशत जो है एबीपी सी वोटर के स्रोत के जरिए ये आंकड़े जो है वो प्रस्तुत किए गए हैं कि कैसे कर्नाटक में तस्वीरें जो हैं वो बदलती हुई नजर आ रही है। कर्नाटक में BJP के लिए जो सेंट्रल कर्नाटक है वहां पर भाजपा को 12 से 16 सीट मिलता हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों, सेंट्रल कर्नाटक में 35 सीटें हैं, लेकिन यहाँ पर 35 सीटों में 12 से 16, अगर कांग्रेस की बात की जाए दोस्तों तो 18 से 22 सीटें कांग्रेस को सेंट्रल कर्नाटक में मिलता हुआ नजर आ रहा है। जेडीएस को 1 से 2 सीट, अदर को 1 सीट। और अब बता बात कर ले दोस्तों कोस्टल कर्नाटक की, तो कोस्टल कर्नाटक में BJP को 9 से 13 सीट मिलने की संभावना सी वोटर के जरिए बताई जा रही है। तो वहीं कांग्रेस को 8 से 12 सीटें कोस्टल कर्नाटक में मिलती हुई नजर आ रही है। जेडीएस को 1 सीटें और अदर को 1 सीटें। तो ऐसे में जो कर्नाटक में खेल जो है वो पूरी तरीके से बदलता हुआ नजर आ रहा है कि जहां पर भारतीय जनता पार्टी दावा कर रही थी कि 100 से ज़्यादा हम सीट कर्नाटक में लेकर आएंगे, यहाँ पर कांग्रेस को पूरी तरीके से वैसे भी ख़त्म करने का ऐलान कर दिया गया था भाजपा को कि 40 से 50 साल तक कोई भी पार्टी अब देश में राज नहीं करेगा, सिर्फ और सिर्फ इकलौती पार्टी होगी तो वो भारतीय जनता पार्टी होगी। लेकिन इसकी शुरुआत जो है कर्नाटक के ओपिनियन पोल से शुरू हो चुकी है कि कर्नाटक में भाजपा की पटखनी जो है वो पूरी तरीके से ख़त्म होती हुई नजर आ रही है। भाजपा को पटखनी कांग्रेस की तरफ से दिया जा रहा है, वही कांग्रेस जिसको अभी हाल ही के दिनों में पूरी तरीके से बर्बाद करने के लिए सदस्यता रद्द कर दी गई, 2 साल की सज़ा सुना दी गई। उसके बाद उनका घर, उनका मकान सब कुछ छीन लिया गया। अब उसी कर्नाटक में किस तरीके से माहौल बदलता हुआ नजर आ रहा है दोस्तों, वो साफ तौर पर आप इस स्क्रीन पर दिए गए ओपिनियन पोल से अंदाज़ा लगा सकते हैं। और सबसे कमाल की बात दोस्तों ये भी है, एक बड़ी बात ये भी है कि इसी कर्नाटक में राहुल गांधी ने नीरव मोदी, मेहुल चौकसी और तमाम मोदी जो, जो पैसा देश का लेकर भागे थे, जिनके सरनेम की वजह से जो राहुल गांधी को सज़ा हुई थी, जिसको राहुल गांधी की तरफ से चोर कहा गया था, इसी कर्नाटक में राहुल गांधी ने बयान दिया था। और ये कर्नाटक में केस ना होकर गुजरात में केस होता है, तो कहीं ना कहीं कर्नाटक की जो जनता है वो इस बात को समझ रही है कि आखिर खेल क्या है। और इसी खेल को समझते हुए ओपिनियन पोल जो है वो जनता का आपके सामने है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।